Hello everyone, Shrimati Mohari Devi Taparia girls college के यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत है। आज हम केमिस्ट्री क्लास में जो टॉपिक आपके डिस्कस करने वाले हैं वो आपके हैं MO diagram of B2 and C2 molecule। देखिए इस वीडियो के अंदर अपन जनरली हैं वो बोरॉन और कार्बन से रिलेटेड जो आपके MO diagram है या Molecular Orbital diagram कहते हैं उसकी यहाँ पर बात करने वाले हैं। देखिए इसकी प्रीवियस वीडियो के अंदर अपन ने जनरली जो आपके जो MO diagram बनाए थे वो आपके 1s और 2s इन दो से ही रिलेटेड आपका MO diagram है वो अपन ने शो किया था। अब आज अपन जो स्टार्ट करने वाले हैं B2, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पर अपन जो ऑर्बिटल अब जब MO diagram बना रहे हैं तो यहाँ पर देखिए आपका जो बोरॉन और कार्बन, तो पहले ये ध्यान रखना है कि बोरॉन और कार्बन जब आपके स्टार्ट होते हैं तो अपने को पता है कि जनरली ये किस ऑर्बिटल के अंदर व्यवस्थित होते हैं कि यहाँ पर इनके अंदर पी ऑर्बिटल आ जाता है, या अपन यूँ कहें कि इनका जब इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन करते हैं तो जनरली पी ब्लॉक के एलिमेंट्स स्टार्ट हो जाते हैं। और उनमें क्या है कि फिर आपका जो पी ऑर्बिटल जो स्टार्ट होता है, अपन ने उससे पहले बात की थी कि जो पी ऑर्बिटल है px py pz के अंदर क्या होता है आपका विभाजित होता है, उसमें डिवीज़न देखने को मिलता है। तो तीन तरह से डिवीज़न अपन ने इसमें देख लिए। अब देखिए यहाँ पर आपको जो चीज़ ध्यान में रखनी है, जनरली आपका जो px और py है, इधर भी px और py, जनरली आपको इसके बारे में सीधा सीधा एक दिमाग में अंदर जो ध्यान में रखना है कि यहाँ पर इसके द्वारा जो ऑर्बिटल फॉर्म किए जाते हैं जनरली कैसे होते हैं, यहाँ पर पाई बॉन्ड्स वाले ऑर्बिटल का फॉर्मेशन किया जाता है। और जनरली ये कैसे होते हैं, लो एनर्जी वाले ऑर्बिटल्स होंगे। देखिए मैं इस डायग्राम को आपको एक अलग डायग्राम से भी और समझाऊंगा कि भी ये लो एनर्जी वाले क्यों हैं, किस तरह से है, ठीक है, वो अपन यहाँ पर नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन डिस्कशन करेंगे। और फिर बात करें कि यहाँ पर देखिए सिग्मा 2pz है, ये भी लो एनर्जी वाला है, तो यहाँ पर ये किस तरह से व्यवस्थित होता है अपन उसकी यहाँ पर बात करेंगे। तो यहाँ पर जो अपन यहाँ पर बात कर रहे हैं कि पाई 2px, तो यहाँ पर इसके जस्ट वैसा ही पाई एंटी बॉन्डिंग वाला आपको मिलेगा, इसके जैसा भी, और आपके सिग्मा 2pz है तो एंटी बॉन्डिंग वाला वहाँ पर देखने को मिलेगा। अब स्टार्ट करते हैं अपन यहाँ से, जो आपका B2 molecule है उसके लिए। तो सबसे पहले अपने को यहाँ पर जो आपने Boron लिया है जनरली उसमें उसका Z सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए, तभी क्या है आप इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन आसानी से लिख पाते हैं। तो यहाँ पर अपन बात करें कि जनरली इसका नंबर कितना होगा, 5। इलेक्ट्रॉनिक 1s2 2s2 2p1, ये इसमें जनरली जो है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पाया जाता है। अब यहाँ पर अपन कहें कि जनरली जो आपका B2 molecule है इसमें जो इलेक्ट्रॉन नंबर है, अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन टोटल नंबर कितना हो जाएगा, 10, कि यहाँ पर इलेक्ट्रॉन है वो कितनी संख्या में है, 10 है। सबसे पहला आपका इसका Z पता होना चाहिए, फिर अपने क्या कर सकते हैं, इसे B2 molecule के लिए इलेक्ट्रॉन नंबर है वो काउंट कर सकते हैं कि भी एक मॉलिक्यूल है उसके लिए 5 इलेक्ट्रॉन है, 2 है तो 10 इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे। साथ में यहाँ पर अपन बात करें अब कि इसके लिए अपन क्या लिखिए, आपका जो B2 molecule है इस मॉलिक्यूल के लिए अपने इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखते हैं कि इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है वो किस तरह से होगा। देखिए यहाँ पर जितने भी ऑर्बिटल्स काम आ रहे हैं अपन उसी के अनुसार क्या करेंगे तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो यहाँ पर लिखेंगे। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिखें तो यहाँ पर अपन यहाँ से स्टार्ट करें, सिग्मा 1s2 sigma. अब देखिए यहाँ पर आपको जो चीज़ ध्यान में रखनी है कि आपको जनरली दिमाग में यह और आ गया कि भाई यहाँ पर जो है वो जो सीधे सीधे आपकी ऑर्बिटल हैं वो एंटी बॉन्डिंग नहीं लिखा, तो यहाँ पर दोनों को साथ लिखते हुए लिखना है, sigma anti bonding 1s2 sigma 2s2। अब ध्यान रखने, देखिए इलेक्ट्रॉन इनमें पूर्णतया भरे हुए हैं तो अपन उसको इलेक्ट्रॉन को यहाँ पर डाउन, यहाँ पर चेंज क्या आएगा, चेंज यहाँ वाला जब आपके स्टार्ट होगा तब यहाँ पर चेंज करना है, तो सिग्मा एंटीबॉन्डिंग 2s2, ठीक है। यहाँ तक का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपने पहले भी जो Be2 molecule पढ़ा था बेरिलियम वाला, वहाँ तक आपने ये चीज़ देखी थी कि इनमें इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से पाया जाता है। अब देखिए जो अगला इलेक्ट्रॉन कॉन्फ़िगरेशन है यहाँ पर आपको लिखना है वो किस तरह से होगा। तो यहाँ पर अब आपके कौन से ऑर्बिटल स्टार्ट हो रहे हैं, पाई वाले, तो अपने पाई वाले हैं उनको शो करेंगे। तो यहाँ पर पाई 2px1। अब देखिए यहाँ पर अपन यहाँ पर बात करें कि यहाँ पर एक तो 2px1 इधर वाला है, एक उधर वाला भी है। तो यहाँ पर अपन देखो, जब अपन कहें कि इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन जनरली अपने देखा था वो किस तरह से था कि आपका जो इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन है उसमें अनपेड कंडीशन के अंदर अगर आपकी सिचुएशन हो तो ज़्यादातर अनपेड के अंदर ही हो। तो यहाँ पर दो ऑर्बिटल व्यवस्थित हैं, तो अगला इलेक्ट्रॉन यहाँ पर किस में जाएगा, पाई 2py1। अब ध्यान रखना है यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट है वो इस वाले में होगा, मतलब अनपेड कंडीशन यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। तो अब देखिए इसके अनुसार क्या करें, इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पे, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, ये आपके पूर्ण भरे हुए पहले वाले। अब 2s वाले के लिए बात करते हैं, तो यहाँ पर भी जो इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन है वो इस तरह से देखने को मिलता है। अब यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन किसके अंदर व्यवस्थित है, 2px के अंदर। दूसरा इलेक्ट्रॉन व्यवस्थित है आपके जो अपन ने y दिखाया है 2py। अब यहाँ पर बात करें कि अपन ने ये चीज़ जो दिखाई है इसमें इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन होगा, तो लोअर एनर्जी वाले ऑर्बिटल आपके यहाँ पर इनमें इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है। तो इस तरह से इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन देखने को मिलता है। जनरली अपने को पहले से पता है अगर किसी भी ऑर्बिटल के अंदर दो इलेक्ट्रॉन अधिकतम व्यवस्थित हो सकते हैं, लेकिन जो वो नियम कह दे या हुंड की बहुलकता वाला नियम या पाउली अपवर्जन से, तो वहाँ पर अपन ये चीज़ पहले एकदम से क्लियर पढ़ रखी है कि पहले एक एक करके जो ऑर्बिटल हैं उनमें इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट होगा। अब यहाँ पर आपको ध्यान देना है, इधर यहाँ पर ख़ास बात क्या है कि दोनों की ऊर्जा क्या है, बराबर है, ज़्यादा अंतर नहीं है। मतलब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट होकर अब नेक्स्ट के अंदर आराम से चला जाता है। तो इस तरह से क्या है, इनमें इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन आपका देखने को मिलता है। अब बात करते हैं इसके अंदर नेक्स्ट कि यहाँ पर आपका जो बॉन्डेड मॉलिक्यूल है, इस मॉलिक्यूल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन नंबर है उसमें कितने हैं। तो यहाँ पर अपन देखें, ये रहा आपका एक बॉन्डेड, ये रहा एक बॉन्डेड और दो ये रहे, तो टोटल यहाँ पर बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन कितने हैं, 6। नेक्स्ट बात करें कि यहाँ पर बॉन्डेड के अलावा जो एंटी बॉन्डिंग है उसमें भी इलेक्ट्रॉन का नंबर कितना है। तो देखिए यहाँ पर दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर है, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ पर, यानी एंटी बॉन्डिंग वाले में कितने इलेक्ट्रॉन हो गए आपके, 2 और 2 4। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए एंटी बॉन्डिंग खाली पड़े तो यहाँ पर इलेक्ट्रॉन नहीं, तो यहाँ पर अपन बात करें कितने हो जाएंगे, 4। अब देखिए अभी अपन ने थोड़ी देर पहले कहा है कि इस मॉलिक्यूल के अंदर जो इलेक्ट्रॉन नंबर है टोटल वो कितना है, 10 है। तो यहाँ से पता चल रहा है कि टोटल नंबर इलेक्ट्रॉन सही है। अब बात करते हैं कि अपन ने ये तो लिख दिया कि भाई इसके लिए इतना होता है, ठीक है। तो अपन यहाँ पर बात करते हैं इसके बॉन्ड ऑर्डर के लिए। तो bond order NB minus NA upon 2, 6 minus 4 electron. तो यहाँ पर देखिए अपन बात करें कि जनरली जो आपका B2 molecule है उसमें बॉन्ड ऑर्डर कितना आता है, 1 आता है। तो यहाँ पर अपन कह सकते हैं कि ये जो मॉलिक्यूल है इसमें जनरली जो ये बॉन्ड फॉर्मेशन पाया जाता है ये क्या है, स्टेबिलिटी वाला देखने को मिलता है। यानी ये जो मॉलिक्यूल बनेगा ये कैसा है, स्टेबिलिटी वाला है, और इसका क्या देखने को मिलेगा कि ये मॉलिक्यूल आपका बनना पॉसिबल है। अब यहाँ पर बात करते हैं कि भाई अपन ने ये तो बता दिया कि भाई इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा, इस तरह से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होगा, बॉन्ड ऑर्डर होगा, इसमें इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से होगा और इसका ये एमओ डायग्राम इस तरह से बनेगा। बॉन्ड ऑर्डर भी डिस्कशन कर लिया। अब यहाँ पर एक जनरली जो सवाल पूछा जाता है कि जनरली B2 अणु है वो किस नेचर का होता है, पैरामैग्नेटिक, डायमैग्नेटिक। तो यहाँ पर अपने को यहाँ पर सीधा देख के देखना है कि भैया किस तरह से कंडीशन है। अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन है तो पैरामैग्नेटिक, और अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन नहीं है यानी पेड इलेक्ट्रॉन है तब आपका कैसा आ जाएगा, डाईमैग्नेटिक देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर अपन यहाँ से आती है, यहाँ पर पेयरिंग है, यहाँ पर पेयरिंग है, यहाँ पर है, यहाँ पर, यहाँ देखिए कि pi 2px pi 2py, इनमें इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसा है, अनपेड कंडीशन वाला है। तो यहाँ पर आपका जो B2 molecule formation होता है वो कैसा है आपके, पैरामैग्नेटिक नेचर वाला। कैसा है, पैरामैग्नेटिक अनुचुंबकीय पदार्थ है वो किसका होगा, इसमें आपको इस तरह से देखने को मिले। तो ये था आपकी B2 molecule के लिए आपका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन और उसमें है उसका MO diagram. Next यहाँ पर बात करते हैं अपन जो है C2 molecule के लिए। तो C2 molecule के लिए जो MO diagram है एक बार अपन इसी को ऐसे ही रखते हैं, इसी के अंदर अपन उसको ड्रॉ करेंगे। तो सबसे पहले अपने को यहाँ पर ध्यान रखना है कि जो आपका कार्बन है उसका Z कितना होता है 6, तो 1s2 2s2 2p1, ठीक है। टोटल इलेक्ट्रॉन आपका 12 हो जाएगा। यहाँ पर C2 के अंदर टोटल जो इलेक्ट्रॉन की नंबर है वो कितना है, इसमें 12 हो जाएगा। साथ में बात करें इसके लिए अपन इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, तो यहाँ पर देखिए इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको यहाँ पर ऐसा ऐसा दिख रहा है। अब यहाँ पर चेंज क्या कहाँ आएगा, चेंज आपके यहाँ पर आएगा। ये जो अनपेड वाले इलेक्ट्रॉन एक एक थे, अब यहाँ पर इलेक्ट्रॉन कितने हो जाते हैं, तो 2 हो जाए। जनरली ये भी समान ऊर्जा वाले ऑर्बिटल होंगे। अब यहाँ पर बात करें कि जनरली इसमें इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन अपने इस तरह से दिखा दिया, तो अब यहाँ पर अपन इलेक्ट्रॉन पहले उसमें डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। तो यहाँ तक का तो आपने समझ में आ गया कि भी यहाँ इलेक्ट्रॉन इस तरह से व्यवस्थित है, तो इलेक्ट्रॉन का डिस्ट्रीब्यूशन यहाँ पे कि जनरली यहाँ पर इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूट इस तरह से हुआ। अब लो एनर्जी वाले ऑर्बिटल यही हैं, और अपन ने साथ में देखा था कि यहाँ पर जो नेक्स्ट इलेक्ट्रॉन वो यहाँ पर क्यों नहीं जाता, क्योंकि इस ऑर्बिटल के लिए आपका सिग्मा बॉन्ड फॉर्मेशन होता है, जबकि C2 के अंदर यहाँ पर किस तरह का है आपके पाई बॉन्ड फॉर्मेशन हो रहा है। जनरली जो आपके ऑर्बिटल्स हैं उसमें ये किस और आपके फॉर्मेशन से बन रहा है, पार्श्व अतिव्यापन, साइड वाइज जो ओवरलैपिंग होगी उसके फलस्वरूप ये ऑर्बिटल्स का फॉर्मेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है। तो अब देखिए अपन यहाँ पर बात करें कि जनरली इसमें अब काउंटिंग करें तो बॉन्डेड वाले देखें 2 4 6 2 8, तो यहाँ पर अपन कह सकते हैं कि बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन आपके कितने हैं, बॉन्डेड इलेक्ट्रॉन आपके 8 हैं, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं कि एंटी बॉन्डिंग वाले में, तो यहाँ पर देखिए एंटी बॉन्डिंग वाले में तो गए ही नहीं, तो मतलब क्या है कि यहाँ पर जो अब इलेक्ट्रॉन आपका डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है उसका नंबर क्या है, 4 है। यहाँ पर अपन बात करते हैं आपका जो बॉन्ड ऑर्डर है इसके लिए, तो C2 molecule के लिए बॉन्ड ऑर्डर आपका यहाँ पर किस तरह से चेंज हुआ है, तो 8 - 4, तो यहाँ पर अपन कह दें 4/4, तो यहाँ पर बॉन्ड ऑर्डर इसका में कितना हो जाता है, 2 हो जाता है। तो सबसे पहले बात करें यहाँ पर कि यहाँ पर जो बॉन्ड ऑर्डर आ रहा है वो जनरली कैसा है, धनात्मक है, पॉजिटिव है, तो इसके लिए अपन कहें कि इसकी स्टेबिलिटी सबसे ज़्यादा होगी। अब बॉन्ड ऑर्डर जितना ज़्यादा आता है उसकी ऊर्जा उतनी ज़्यादा होती है, उतने उसमें बंद लंबाई है उतनी ही कम देखने को मिलेंगी, मतलब स्टेबिलिटी ज़्यादा होती चली जाती है। तो यहाँ पर इस तरह से फिर बात करते हैं कि भाई हमने ये मॉलिक्यूल के लिए डिस्कशन तो कर दिया, अब C2 molecule है वो किस नेचर का होता है, उसमें अनुचुंबकीय है प्रतिचुंबकीय है, तो यहाँ पर देखते हैं। सबसे पहले इसका एमओ डायग्राम देख रहे हैं। एमओ डायग्राम देखने से अपने को ये पता चल रहा है कि यहाँ पर जो C2 molecule है उसमें अनपेड इलेक्ट्रॉन है, उसकी संख्या क्या है, नील है। क्योंकि देखिए यहाँ बॉन्डेड, यहाँ बॉन्डेड है, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो है। तो यहाँ पर अपन कहेंगे कि आपका जो C2 molecule है जनरली कैसा है, डायमैग्नेटिक नेचर का है। तो आपका इस तरह से जो C आपके B2 और C2 molecule है उसके अंदर इस तरह से इलेक्ट्रॉन डिस्ट्रीब्यूशन है वो देखने को मिलेगा और उसके द्वारा MO diagram है वो इस तरह से शो किया जाता है। तो ये था डियर स्टूडेंट आपके MO diagram of, अपन ने उससे पहले आपके डिस्कशन किया था Li2 B2 और आज अपन ने डिस्कशन किया है B2 और C2 molecule, जिसमें अपने को क्या चेंज देखने को मिला कि यहाँ पर पाई ऑर्बिटल्स भी स्टार्ट हो जाते हैं और उसमें PY PX PZ है वो इस तरह से इसमें व्यवस्थित होते हैं। मतलब पी ऑर्बिटल जनरली है उसको ध्यान में रखते हुए अपने को MO diagram यहाँ पर बनाना होता है। तो ये था आपके MO diagram. और नेक्स्ट वीडियो के अंदर अपन और इससे रिलेटेड और वाले भी जो मॉलिक्यूल है अपन उसकी बात करेंगे। जनरली आपको यहाँ पर नाइट्रोजन से रिलेटेड मिलेगा और लास्ट में जो ऑक्सीजन है उससे रिलेटेड। तो यहाँ पर दो MO diagram है वो अपने को डिस्कशन करने हैं। और यहाँ पर अपन जो डिस्कशन करें जनरली होमो न्यूक्लियर जो मॉलिक्यूल्स होते हैं उनका ही डिस्कशन हो रहा है। और उसके बाद अपने हीट्रो टाइप के मॉलिक्यूल है उनका भी डिस्कशन करेंगे। तो तब तक अपन यहाँ पर वो होमो न्यूक्लियर वाले हैं वो डिस्कशन कर रहे हैं। तो इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद और इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब कीजिए।